बिग बॉस 30 में खुद को घर से बेगर होने की टास्क में सुरक्षित रखने का नॉमिनिटेड लड़कों को एक मौका मिला था हाला कि यह टास्क रद हो गया है खास बात है कि इस टास्क को किसी और ने नहीं बलकि बिग बॉस ने रद किया है इसके साथ ही घरवालों की लगन की तारिव भी की इस टास्क के दोरान कुछ ऐसा हो गया कि कई घरवाले आपस महीं जगड़ा करने लगे इसके बज़े सिधार डे का विवादीर कमेंट था दरसल 18 अक्टूबर को टेलीकास्ट हुए एपिसोड में दो लड़कों के पास खुद को सुरक्षित करने का मौका था चाल लड़कों को दो टीमों में बाटा गया था एक टीम में सिधार डे और पारस थे जबकि दूसरी टीम में अबु मलीक और असीम रियास थे लड़कियों को टै करना होगा कि वो किस टीम को बचाएंगी जो भी टीम इस मुकाबले में जीत जाएगी वो नॉमिनेशन से तुरंथ सुरक्षित हो जाएगा ऐसे में टास के दोरान लड़किया जिस टेम को बचाना चाहती थी उसे सुरक्षित करने के लिए दूसरी टेम को हटाने की कोशिश करने लगी इसी दोरान आरती सिंग पारस और सिधार डे के उपर कई चीजे डाल रही थी आर्ती का साथ शहनास भी दे रही थी आर्ती शुरुवात में सिधार डे के गुद्गुद्धी करने लगी इसके बाद सिधार डे ने आर्ती परफद्धा कमेंट कर दिया सिधार डे का ये कमेंट सुनते ही आर्थी को गुसा आ गया और उन्हें खरी गोटी सुनाने लगी आर्थी ने जब ये पूरी बात सिधार शुकला को बताई तो उन्होंने सिधार डे को खुम सुनाया सिधार शुकला ने सिधार डे से कहा तुमने जो कहा है वो तुम्हाई सोच दिखाया है अगर तुम बाहर होते तो तुम्हारा मुह तोड़ देता इसके बाद सिधार शुकला और सिधार डे का जगड़ा बढ़ गया यहां तक कि सिधार आर्थी से कहते हैं जितनी भी लड़किया वहाँ खड़े होकर यह सब सुन रही थी और तहजीब की बात करती हैं तो एक लड़की के लिए कैसे यह बात सुन ली है आपको बता दे इस बाग घर से बेघर होने के लिए पालस के अलावा सिधार डे अबू मलीक और असीम रियाज नॉमिनेटर हैं जबकि लड़कियों में रश्मी देशाई और माहिरा शर्मा है इस हफते भी घर से दो लोग बेघर होंगे जिसमें एक लड़का और एक लड़की होगी आपकी क्याराय है इस स्टोरी को लेकर आप हमें कमेंट के जरिये जरूर बताए झाल